Demon Slayer season three episode nine उसके अंदर टोकिटो ने फाइनली gyokko को तो हरा दिया बट हमें gyokko के पास्ट के बारे में कुछ नहीं पता। इवन मांगा के अंदर ही बहुत कम बताया हुआ है, और वो मुजान से कैसे मिला हमें वो भी नहीं मालूम। तो आज मैं Upper Moon फाइव gyokko को प्रॉपरली एक्सप्लेन करूंगा। जिन लोगों ने demon slayer की मांगा तक पढ़ी हुई है उनके लिए भी इस वीडियो के अंदर कुछ नया होने वाला है, या कुछ ऐसा जो मांगा के अंदर भी नहीं है। Welcome to the channel homies. अगर तुम नए हो तो मेरा नाम है vyuk. मेरे दो चैनल और हैं, एक vyukSUCKatANIME जहाँ पे मैं एनिमे स्किट्स बनाता हूँ और एक VaibhiSSJ जहाँ पे मैं अपने व्लॉग्स डालता हूँ। दोनों चेक कर लेना। आज की वीडियो के अंदर मैं gyokko का पास, वो डीमन बनने के बाद उसके पावर, उसके Attacks, कुछ फन फैक्ट उसके बारे में और उसने demon slayer की स्टोरी में क्या रोल निभाया मैं वो बताऊंगा। मैंने demon slayer की मांगा और उसकी ऑफिशियल फैन बुक्स भी पढ़ ली, तो तुम्हें काफी कंटेंट मिलने वाला है demon slayer को लेके। सबसे पहले gyokko का पास। एज we know कि जो भी हम डीमन देखते हैं आज के टाइम पे वो सारे एक टाइम पे पहले ह्यूमन हुआ करते थे। तो gyokko का डीमन बनने से पहले नाम था मानागी और ये एक आउटकास्ट था। आउटकास्ट मतलब वो लोग जिनको सोसाइटी रिजेक्ट कर देते हैं, मतलब उनको इग्नोर करा जाता है, मतलब उनका होना ना होना एक समान। मानागी अपने पेरेंट्स के साथ एक फिशिंग विलेज के आउटपोस्ट पे रहता था। इसकी बचपन में हॉबीज थी फिशेस की डेड बॉडीज को कलेक्ट करना और भी ऐसी क्रीपी चीजें करना। तभी विलेज में कोई भी इसको पसंद नहीं करता था। मानागी के पेरेंट्स एक फिशिंग ट्रिप पे गए होते हैं जिसके अंदर वो पानी में डूब के मर जाते हैं और तब मानागी काफी यंग था और जब उसके पेरेंट्स की डेड बॉडीज मिलती है वो काफी खराब कंडीशन में होती है, मतलब काइंड ऑफ डीकम्पोज हो रही होती है। और अपने पेरेंट्स की डेड बॉडी देख के मानागी is like beautiful, उसको ऐसी चीज पसंद आ रही थी अपने पेरेंट्स की डेड बॉडी जो डिकम्पोज हो रही है। वाओ, ये डीमन बनने से पहले ही डीमन था। एक बार विलेज के कुछ बच्चे मनागी को छेड़ रहे होते हैं फॉर बीइंग वियर्ड और मनागी उनमें से एक बच्चे को मार के काट के उसकी बॉडी को वेसल में स्टोर कर लेता है। और जब उस बच्चे के पेरेंट्स को इस बारे में पता लगता है वो मनागी से रिवेंज लेने आते हैं। उस बच्चे के पेरेंट्स मनागी को इतना पीटते हैं, इतना ब्रूटली इंजर्ड करते हैं और फिशिंग फॉक ये चीज उससे मनागी को स्टैब कर देते हैं बहुत बार। ये सब होने के बाद भी मनागी रेडी नहीं था मरने के लिए और यहीं पर टहलता टहलता आ जाता है हमारा डीमन किंग मुजान, जो काफी इंप्रेस होता है मनागी को देख के कि इतना इंजर्ड है स्टिल इसको जीना है। और Muzan being a good doctor उसकी लाइफ बचा लेता है। हाँ मतलब वही उसको अपना खून दे दिया और उसको डीमन बना दिया। और उस दिन मनागी मर जाता है, पर पैदा होता है हमारा gyokko. अब स्टोरी उसके डीमन बनने के बाद, जैसे कुछ डीमंस है जिन्हें कुछ स्पेशल लोगों की खाना पसंद है, जैसे हमारा डोमा जो यंग वुमन को खाता है, वैसे ही हमारे gyokko को पसंद है बच्चे खाना, मतलब इसका प्रेफरेबल फूड है छोटे बच्चे। हाँ, हमें ओरोचिमारू का भाई मिल गया। डीमन बनने के बाद gyokko काफी लोगों को मारता है और अपनी पावर अप करता रहता है और फाइनली आके Upper Moon फाइव बन जाता है। जैसे gyokko को बच्चे खाने पसंद है ऐसे ही इसको दुनिया में कोई भी पसंद नहीं है और इसको बच्चे खाने पसंद है, बच्चे पसंद नहीं है इसको। He even hates other demon except Lord Muzan. Muzan को देखो तो साले में ऑर्गेज्म आ जाता है। gyokko मुजान को इंप्रेस करना चाहता है, उसको दिखाना चाहता है कि मैं कितना यूजफुल हूँ और Upper Moon से। जैसे तुम्हारी फेवरेट टीचर जब तुमको डांटती है और तुम्हें बुरा फील होता है, सेम इसको भी बुरा फील होता है जब मुजान इसको डांटता है। अब बात करते हैं इसके अपीयरेंस के बारे में after becoming a demon. Gyokko का अपीयरेंस सारे अपर मून्स में बहुत डिफरेंट है। जहां मुंह होना चाहिए वहां पे आंख है और जहां आंख होनी चाहिए वहां पे मुंह है। और इसकी दोनों बॉडी के साइड में सर से लेकर नीचे तक छोटे छोटे हाथ भी दिखते हैं। ये हाथ वैसे बिल्कुल बच्चों के हाथ लग रहे हैं, ज्यादा ऑब्सेस्ड है बच्चों से। gyokko का फर्स्ट अपीयरेंस जब होता तब देख के लग रहा था कि वो मटके में रहने वाला एक जीनी है। वैसे अगर कोई gyokko के मटके में मूत दे तो gyokko अंदर बैठा सोच रहा होगा अरे बारिश हो रही है।
हैं? ये बारिश कड़वी क्यों है? और इसका जो बॉडी डिजाइन है वो काइंड ऑफ फिश की तरह लगता है और इसकी ट्रू डिमोनिक फॉर्म में एक काइंड ऑफ मरमेड की तरह लगता है, डिमोनिक मरमेड। जब gyokko का फर्स्ट अपीयरेंस होता है तब उसके आसपास और डीमंस भी होते हैं, पर gyokko इंटरेस्टेड होता है सिर्फ और सिर्फ मुजान के अंदर। मतलब मुजान उस टाइम ऊपर होता है ना इनके, वो चाहता है कि मुजान उसे प्रेस करे। gyokko उस टाइम ये बताता है कि उसके पास काफी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है डीमन स्लेयर्स को लेके, और gyokko मुजान को इसी टाइम क्यों बताता है? क्योंकि उस टाइम मुजान काफी गुस्सा होता है और काफी डिसअपॉइंटेड फील करता है सारे Upper Moons को लेकर, क्योंकि एक तो Upper Moon 6 मर गया, ऊपर से और कोई उसकी हेल्प भी नहीं कर रहे हैं कुछ काम को लेकर, ना वो ब्लू स्पाइडर लिली ढूंढ पा रहे हैं, ना वो डीमन स्लेयर कुछ उखाड़ पा रहे हैं। gyokko मुजान को अभी ऐसा कुछ बताता जो वो सोचता है कि मुजान सुन के उसको प्रेस करेंगे। इससे पहले वो मुजान को कुछ बताए, मुजान उसका सिर उखाड़ के अपने हाथ में ले लेता है। एक तो मुजान थोड़ा गुस्सा और साथ में वो ये भी शो करता है कि वो किंग ऑफ डीमंस है फॉर अ रीजन, कि उसने कितनी जल्दी gyokko का सर उखाड़ दिया। और मुजान गुस्सा क्यों था? Because he hates changes. Gyutaro और डाकी तो रहे नहीं अब, तो किसी और को Upper Moon 6 पे आना पड़ेगा, तो इससे Upper Moon के अंदर कुछ फिर चेंजेस होंगे, जो चेंजेस मुजान को पसंद नहीं। gyokko 1% भी गुस्से में या बुरा फील नहीं करता कि मुजान उसका सिर क्यों उखाड़ा, वो उसको एंजॉय करता है, उसको अच्छा फील हो होता है कि उसके लॉर्ड मुजान ने उसको टच करा हुआ है। गे। अब हमारे Upper Moon 5 की Powers देखो, ये Upper Moon है तो ही वेरी वेरी पावरफुल। gyokko Upper Moon 5 है तो मतलब वो 6 से ऑब्वियसली पावरफुल होएगा। और तुम्हें पता है ग्योतारो और डाकी कितने पावरफुल थे। If you don't know, Gyutaro और डाकी ने मिलके 22 हाशिरास को मारा है, so you can imagine how strong Gyokko was. Gyokko एक Upper Moon डीमन है तो ऑफ कोर्स जो नॉर्मल डीमन पावर होती है रीजनरेशन स्पीड वगैरह, इसके बाद भी वो है, बट एक नेक्स्ट लेवल पे Upper Moon for a reason. अब बात करते हैं Upper Moon 5 के Attacks के बारे में। इसके जो भी Attacks है वो मेनली पॉट से ही निकलते हैं, जब तक अपनी True form नहीं दिखाता। gyokko अपने पॉट्स को कभी भी स्पॉन कर सकता है अपने हाथों से, और इन पॉट से बड़े अजीब और क्रीपी क्रीपी से सी क्रीचर्स निकाल सकता है। और gyokko ऐसे कितने भी पॉट्स बना सकता है और उसने जितने भी बनाए हैं ये उन सब में कभी भी टेलीपोर्ट कर सकता है, जो इसको एक्सट्रीमली फास्ट भी बनाता है, जस्ट लाइक मिनातोस टेलीपोर्टेशन, मतलब कुनाई फेंका जहां जा गया वहां टेलीपोर्ट इंस्टेंटली। gyokko एक वाटर प्रिजन ही बना सकता है जो ब्रेक करना काफी मुश्किल है। इवन टोकिटो ने अपनी मिस्ट ब्रीदिंग की फर्स्ट फॉर्म यूज करी तब भी वाटर प्रिजन को ब्रेक नहीं कर पाया था। जो सी क्रीचर्स होते हैं gyokko उनको मिक्स करके, मतलब उनकी बॉडी पार्ट किसी न किसी को मिक्स करके कुछ अजीब सा डीमन ही बना सकता है, जिनका सर कटने पे वो नहीं मरने वाले, पर उनके बैक में पॉट होता है वो कटोगे तो वो मरेंगे। जैसे वो अजीब से मॉन्स्टर फिश ने अटैक कर दिया था पूरे के पूरे स्वॉर्डस्मिथ विलेज के ऊपर, वो सारे gyokko नहीं बनाए थे। gyokko जायंट ऑक्टोपस तक को समन कर सकता है अपने पॉट से। देखो उसकी जो भी Powers है ना वो सारी सारी रोटेट करती है एक्वेटिक थीम के ऊपर। gyokko के बारे में एक फन फैक्ट, मुजान सोसाइटी के अंदर एज अ ह्यूमन रहता है जिसकी फैमिली भी है, ताकि किसी की आंखों में सस्पिशियस फील ना हो वो, और फैमिली पालने बाल बच्चे रखने तो पैसा आना चाहिए। तो मुजान gyokko के पॉट्स बेचता है जो बहुत यूनिक और बहुत high amount of price पे करते हैं उसको, मतलब पॉट्स काफी महंगे बिकते हैं gyokko के। और शायद कोई ऐसे ही पॉट की वजह से gyokko को पता लगा होगा स्वॉर्डस्मिथ विलेज के बारे में। इस बारे में कहीं मांगा में तो नहीं बताया, बट एक छोटी सी थ्योरी है। थ्योरी है कि gyokko ने अपना कोई पॉट सेल करा होगा और किसी स्वॉर्डस्मिथ ने खरीद लिया होगा जो स्वॉर्डस्मिथ विलेज के अंदर रहता है, और gyokko ने कभी उस पॉट के अंदर टेलीपोर्ट करा और उसे पता लग गया कि ये कितना इंपॉर्टेंट विलेज है डीमन स्लेयर्स को लेके। मेरे हिसाब से तो यही रीजन है कि gyokko ऐसे पता लगा होगा स्वॉर्डस्मिथ विलेज के बारे में। अब बात करते हैं gyokko ने स्टोरी के अंदर क्या क्या रोल निभाया। स्वॉर्डस्मिथ विलेज के अंदर gyokko की एंट्री होती है एक पॉट के अंदर, जिसके अंदर वो एक स्वॉर्डस्मिथ को खाता है और उसे थूक देता है, बोलता है।
बेकार टेस्ट है, कोई अच्छा खाना लेगा मेरे लिए। और इसी टाइम हमारा Upper Moon फोर भी एक्शन के अंदर आ जाता है। देखो यहाँ पे हमारे Upper Moon फाइव और फोर का मेन प्लान ये होता है कि विलेज को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दो और जितना हो सके उतने स्वॉर्ड स्मिथ को मार डालो, क्योंकि अगर ये विलेज डिस्ट्रॉय हो गया तो डीमन स्लेयर्स को काफी हैवी लॉस होने वाला है, क्योंकि उनके पास फिर निचेरिन स्वॉर्ड्स बनाने का कोई भी रास्ता नहीं होगा और बस निचेरिन स्वॉर्ड्स ही हैं जिससे डीमंस मर पाते हैं। अगर तुम सोच रहे हो कि सिर्फ निचेरिन स्वॉर्ड से ही वो क्यों मर सकते हैं, तो उसका जवाब तुम्हें मेरी अपकमिंग वीडियो के अंदर पता लगेगा, जिसके अंदर मैं कुछ यूनिक फैक्ट लेके आऊंगा डीमन स्लेयर को लेकर, जो इवन तुम्हें कुछ मांगा रीडर को भी नहीं पता होंगे। gyokko सबसे पहले अपने फिश क्रीचर्स को रिलीज कर देता है ताकि वो जितना हो सके उतना विलेज में डिस्ट्रक्शन कर दे, और लकीली स्वॉर्ड्स में तो बचाने के लिए हमारी मित्सुरी होती है। और gyokko की मेन बॉडी से फाइट करता है हमारा टोकिटो। टोकिटो पहले कोतेत्सु को बचाता है, फिर एक स्वॉर्ड स्मिथ को, जिसको टोकिटो की स्वॉर्ड ठीक करने को दी होती है। वो बताता है कि स्वॉर्ड ठीक हो चुकी है, आप मेरे वर्कशॉप पे चलो। जब ये सब उसके वर्कशॉप पे जा रहे हैं तभी टोकिटो डिटेक्ट कर लेता है कि यहाँ पे कोई पावरफुल डीमन है, और तब शुरू होती है टोकिटो वर्सेस gyokko की बैटल। gyokko अपने आर्ट को लेके बहुत ज्यादा पोसेसिव है। वो पहले अपना आर्ट फ्लेक्स करता है, देख मैं क्या बना सकता हूँ, देख मेरे वेसल कितने इंप्रेसिव हैं। And Tokito is like I am not interested, please fight. फिर gyokko अपना आर्ट दिखाता है जो उसने कुछ स्वॉर्ड स्मिथ को काट पीट के बनाया है। जिंदा पांच सात स्वॉर्ड स्मिथ को इतने ब्रूटल वे के अंदर दिखाता है। gyokko सबके सामने इन पांच सात स्वॉर्ड स्मिथ को टॉर्चर भी करता है जो टोकिटो नहीं सहन करता। gyokko टोकिटो का अटैक डॉज कर लेता है और किसी और वेसल के अंदर टेलीपोर्ट कर लेता है, और फिर वो टोकिटो पे गुस्सा होता है कि तू मेरा आर्ट नहीं समझ रहा है। gyokko वेसल स्पॉन करता है और उनसे निकलते हैं कुछ फिशेस जो पॉइजनस नीडल से अटैक करते हैं टोकिटो के ऊपर। टोकिटो पहले तो डॉज कर लेता है, पर फिर जब वो अटैक स्वॉर्ड स्मिथ और कोतेत्सु के ऊपर होता है तब टोकिटो उनके सामने आ जाता है उनको बचाने के लिए, और वो नीडल टोकिटो को लग जाती है। फिर gyokko टोकिटो को एक वाटर प्रिजन के अंदर बंद कर लेता है, जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है ब्रीदिंग स्टाइल यूजर्स के लिए। पानी के अंदर नो ऑक्सीजन, नो ब्रीदिंग, तो नो ब्रीदिंग टेक्निक्स। टोकिटो को वहीं मरता छोड़ gyokko चलाता है और लोगों को मारने। और फिर gyokko तांजिरो के स्वॉर्ड स्मिथ से मिलता है, जो तांजिरो की दी हुई स्वॉर्ड पे डेडिकेटेडली काम कर रहा होता है। वो काम में इतना बिजी होता है कि वो कंप्लीटली इग्नोर कर देता है प्रेजेंस ऑफ gyokko, जिससे gyokko बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है। gyokko ये तक बोलता है कि एज अ आर्टिस्ट इसने मुझे ऑलरेडी हरा दिया है, मतलब उस स्वॉर्ड स्मिथ का डेडिकेशन gyokko से भी ज्यादा है। टोकिटो के पास जो बची कुछ ऑक्सीजन होती है वो उससे mist breathing first form use करता है, बट स्टिल नहीं तोड़ पाता वाटर प्रिजन को। बट तभी हमारा कोतेत्सु आता है टोकिटो को बचाने, जो अपनी बची कुछ ऑक्सीजन टोकिटो को पहुंचा देता है, जो कि मिस ब्रीदिंग यूज करने के लिए काफी ऑक्सीजन होती है। टोकिटो फाइनली उस वाटर प्रिजन को ब्रेक कर देता है, उसको अपना पास आ जाता है और साथ में कोतेत्सु का सेक्रीफाइस भी, और तभी वो अनलॉक भी कर लेता है डीमन स्लेयर मार्क। और अब बैटल फिर स्टार्ट होते हैं gyokko और टोकिटो की। टोकिटो बहुत पावरफुल बन चुका है, जो ओवर पावर कर रहा है gyokko को। अब gyokko के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा है, अपनी True form के अंदर आना। और फिर gyokko अपनी फाइनल True form में रिवील कर देता है, जो लिटरली देख के लग रहा है एक इविल मरमेड। gyokko ये भी बताता है कि तू तीसरा इंसान है जिसने मेरी True form देखी है। यहाँ पे इनकी बहुत अच्छी बात, बहुत छोटी सी बैटल होती है। एक्सपेक्टेशन थी कि बैटल बहुत लंबी होएगी और डीमन स्लेयर की फाइट में होता है, जो कि नहीं होता, काफी छोटी फाइट होती है, इतने ज्यादा एफर्ट्स भी नहीं होते, जो कि थोड़ा डिसअपॉइंटिंग तो था। gyokko वैसे टोकिटो को अंडर एस्टिमेट कर रहा था। ऊपर से टोकिटो ने डीमन स्लेयर मार्क अनलॉक कर लिया था, वो और पावरफुल बन चुका है। टोकिटो यूज करता है मिस ब्रीदिंग सेवंथ फॉर्म और gyokko का गला काट देता है। जो चीज gyokko एक्सेप्ट कर ही नहीं पा रहा था, वो चीज सोच के डर रहा था कि मेरे को एक बच्चे ने हरा दिया है। टू बी ऑनेस्ट gyokko बहुत आराम से टोकिटो को मार सकता था, बट उसका ओवर कॉन्फिडेंस उसको डुबा बैठा। gyokko के मरने या उसके डाउनफॉल होने का रीजन क्या था? वो था कि वो ह्यूमंस को काफी अंडर एस्टिमेट करता है और उनको कुछ नहीं समझता। जब टोकिटो वाटर प्रिजन के अंदर था तब उसमें बहुत अच्छा चांस था वो टोकिटो को खत्म कर सकता था, बट उसने सोचा टोकिटो तो मर ही जाएगा, मैं आ गया था और लोगों को मारने। Gyokko didn't finish off Tokito at that moment, जो कि उसके मरने का बहुत बड़ा रीजन था। और वाटर प्रिजन ब्रेक करने के बाद तो टोकिटो और पावरफुल बन गया था, उसने अपने डीमन स्लेयर मार्क अनलॉक कर लिया था। और तब भी Gyokko was not serious, Gyokko serious नहीं था, ये चीज दिखाता भी है जब उसका सिर कट जाता है। वो बिलीव ही नहीं कर पा रहा था कि इंसान के बच्चे ने मेरे को मार डाला है। देखो gyokko एक Upper Moon तो था, पर जैसा ग्योतारो और डाकी ने पावर शो करी है और इंपैक्ट डाला है स्टोरी के अंदर, वैसा gyokko तो बिल्कुल भी नहीं डाल पाया। gyokko मेन एंटागनिस्ट तो था स्वॉर्ड्स इन विलेज का, बट इतना कुछ इंपैक्टफुल नहीं रहा वो। टोकिटो और gyokko की बैटल के अंदर कुछ इंटेंस मूवमेंट नहीं थे जैसे टीम टेनगन और टीम ग्योतारो के अंदर थे। तब देख के लगा था कि भाई ये होते हैं Upper Moon, इनको कितना मुश्किल होता है मारना। यहाँ पे ग्योतारो वैसे सीरियस नहीं था, टोकिटो और पावरफुल हो चुका था, खत्म कहानी और मेरी वीडियो भी खत्म। और मैं बहुत जल्दी demon slayer की थ्योरीज और what if video लाने वाला हूँ, और कुछ ऐसी वीडियो भी जिनके अंदर मैं कुछ फैन बुक से कवर करने वाला हूँ जो तुमने शायद नहीं पता कुछ डिटेल्स। सो मेरी वाली वीडियो इतनी थी। Thanks for watching and I hope enjoyed. मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye.